दोस्तों, फिल्मी दुनिया में अक्सर लोगों को कुछ जाने माने चेहरे ही याद रहते हैं, लेकिन फिल्मों में सपोर्टिंग रोल निभाने वाले कई कलाकारों ने अपने अभिनय से उन जाने माने चेहरों के बीच अपनी जगह बनाई है। ऐसे बहुत से सपोर्टिंग एक्टर और एक्ट्रेस हुए हैं जिन्हें दर्शक कम ही जानते हैं, लेकिन कुछ ऐसे भी हुए हैं जिन्हें दर्शक अभी तक भूल नहीं पाए हैं। उन्हीं कलाकारों में से आज हम एक ऐसे कलाकार की बात करने वाले हैं जिसने अपने अभिनय से दर्शकों को काफ़ी रोमांचित किया, फिर चाहे वो पॉजिटिव रोल हो या फिर नेगेटिव रोल, उसे लोग उसके नाम से कम लेकिन उसके किरदारों से ज़्यादा जानते हैं। जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं शाकाल के नाम से मशहूर अभिनेता Kulbhushan Kharbanda के बारे में, जिनका सफर छोटे मोटे किरदारों से शुरू हुआ और शाकाल जैसे मशहूर किरदार तक जा पहुंचा। उन्होंने अपने अभिनय करियर में कई शानदार फिल्मों में काम किया और कई शानदार कलाकारों के साथ भी काम किया। सत्तर के दशक में शुरू हुआ उनका सफर आज तक चल रहा है और दर्शकों को रोमांचित कर रहा है। आज के इस वीडियो में हम आपको उनके शुरुआती जीवन, फिल्मी करियर और व्यक्तिगत जीवन से रूबरू कराएंगे और उनके जीवन के कुछ दिलचस्प किस्सों को भी बताएंगे। तो जानने के लिए वीडियो के अंत तक बने रहें। दोस्तों, उनका जन्म 21 अक्टूबर साल 1944 को पंजाब के हसन अब्दाल में एक हिंदू परिवार में हुआ था, जो वर्तमान में पाकिस्तान में पड़ता है। पार्टीशन के बाद उनका पूरा परिवार इंडिया आ गया और यहीं पर रहने लगा। उन्होंने जोधपुर, देहरादून, अलीगढ़ और दिल्ली जैसे बड़े शहरों में अपनी पढ़ाई पूरी की और दिल्ली के किरोड़ी मल कॉलेज से अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट किया। कॉलेज के दिनों में वह नाटकों में हिस्सा लिया करते थे, जिसके चलते एक्टिंग की ओर उनका इंटरेस्ट बढ़ने लगा। उन्होंने अपने कुछ दोस्तों के साथ मिलकर एक थिएटर कंपनी खोली और स्टेज शो करने लगे। धीरे धीरे जब अभिनय में उनका एक्सपीरियंस बढ़ने लगा और वे थोड़े बहुत पॉपुलर हुए, तब उसके बाद उन्होंने फिल्मों में अपना अभिनय करियर बनाने का सोचा। उन्होंने साल 1974 में फिल्म जादू का शंख से अपने bollywood करियर की शुरुआत की और इस फिल्म में वह एक सहायक अभिनेता के रूप में नजर आए। उनके साथ कई अन्य कलाकारों ने भी इस फिल्म में अभिनय किया। हालांकि बॉक्स ऑफिस पर रिलीज होने के बाद दर्शकों ने इस फिल्म को कुछ खास पसंद नहीं किया और ये फिल्म कुछ खास कमाल नहीं कर पाई। अपनी पहली फिल्म के बाद उन्हें उनकी दूसरी फिल्म निशांत में अभिनय करने का मौका मिला। ये एक ड्रामा फिल्म थी जिसे श्याम बेनेगल द्वारा निर्देशित किया गया था। इसमें गिरीश कर्नाड, शबाना आजमी, अमरीश पुरी, अनंत नाग, मोहन आगाशे, नसरुद्दीन शाह, स्मिता पाटिल और Kulbhushan Kharbanda जैसे कलाकार शामिल थे। कुलभूषण ने इसमें पुलिस पटेल की भूमिका निभाई थी। फिल्म को दर्शकों द्वारा अच्छी प्रतिक्रिया मिली और इसने पुरस्कार भी जीते। इस फिल्म में उन्होंने काफी अच्छा प्रदर्शन किया था, इसलिए उन्हें आगे उनकी तीसरी फिल्म में अभिनय करने का मौका मिला। उनकी तीसरी फिल्म मंथन थी, जो साल 1976 में रिलीज हुई थी। इस फिल्म को भी श्याम बेनेगल द्वारा निर्देशित किया गया था। इस फिल्म में भी स्मिता पाटिल, गिरीश कर्नाड, नसरुद्दीन शाह और अमरीश पुरी जैसे मुख्य कलाकार शामिल थे।
वहीं कुलभूषण ने इसमें सरपंच की भूमिका निभाई थी। आपको बता दें कि इस फिल्म को बनाने के लिए क्राउड फंडिंग की गई थी, जिसमें करीब पांच लाख किसानों ने दो दो रुपए डोनेट किया था। मंथन इंडिया की पहली क्राउड फंडेड फिल्म है। रिलीज होने के बाद इसे काफी प्यार मिला, वहीं इसने पुरस्कार भी जीते। खैर, वीडियो में आगे बढ़ें तो कुलभूषण अभी तक अपने अभिनय करियर की तीन फिल्में कर चुके थे और उनके अभिनय को फिल्म मेकर्स द्वारा काफी पसंद किया जाने लगा, इसलिए उन्हें आगे फिल्में मिलती गईं। हालांकि अभी तक वह दर्शकों के बीच अपने अभिनय का इम्पैक्ट नहीं डाल पाए थे। उनकी चौथी फिल्म साल उन्नीस सौ सतहत्तर में आई थी, जिसका शीर्षक था भूमिका। जी हां, इस फिल्म में उन्होंने एक फिल्म प्रोड्यूसर हरीलाल की सहायक भूमिका निभाई थी। फिल्म के निर्देशक श्याम बेनेगल ही थे और इसके लीड रोल में स्मिता पाटिल, अमोल पालेकर, अनंत नाग, अमरीश पुरी और नसरुद्दीन शाह जैसे कलाकार ही नजर आए। दोस्तों, कुलभूषण ने आगे कई और फिल्मों में अभिनय किया, जैसे जुनून, सोलहवां सावन, शान, कलयुग, अर्थ, सिलसिला, गंगा मेरी माँ, अंधी गली, उत्सव, गुलामी, राम तेरी गंगा मैली, उत्तर दक्षिण, वीराना और यतीम। वैसे तो उन्होंने सभी फिल्मों में शानदार अभिनय किया, लेकिन फिल्म गुलामी में उनके द्वारा किए गए अभिनय को काफी सराहा गया। इसके लिए उन्हें बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर के लिए नॉमिनेशन भी प्राप्त हुआ। यह फिल्म साल उन्नीस सौ छियासी में आई थी, जिसमें धर्मेंद्र, मिथुन चक्रवर्ती, नसरुद्दीन शाह और कुलभूषण नजर आए थे। इसके अलावा फिल्म में रीना रॉय, स्मिता पाटिल और अनीता राय जैसी मशहूर अभिनेत्री नजर आई थीं। इस फिल्म की कहानी दर्शकों को काफी पसंद आई और इसने बॉक्स ऑफिस पर काफी अच्छी कमाई की। वहीं सभी कलाकारों के अभिनय को तो पसंद किया ही गया था, लेकिन Kulbhushan Kharbanda के अभिनय को भी काफी पसंद किया गया। इस फिल्म से वह दर्शकों के बीच कुछ हद तक लोकप्रिय हुए थे, जबकि इससे पहले साल उन्नीस सौ अस्सी में रिलीज हुई फिल्म शान उनके अभिनय करियर के लिए टर्निंग पॉइंट साबित हुई। इस फिल्म में उनके द्वारा निभाया गया किरदार दर्शकों को काफी पसंद आया। फिल्म में अमिताभ बच्चन, शत्रुघ्न सिन्हा और शशि कपूर जैसे मशहूर कलाकार शामिल थे, लेकिन शाकाल की भूमिका निभाने वाले कुलभूषण लगभग सभी पर भारी पड़े। यहां तक कि उस समय के दिग्गज खलनायकों को उन्होंने टक्कर देने का काम किया था। उनके इस नेगेटिव किरदार को आज भी दर्शकों द्वारा पसंद किया जाता है। नब्बे के दशक में उन्होंने कई और फिल्मों में शानदार अभिनय किया, जिसमें घायल, प्रतिबंध, हीना, जो जीता वही सिकंदर, एक ही रास्ता, मोहरा, बाजी, यस बॉस, चाइना गेट और होते होते प्यार हो गया जैसी फिल्में शामिल हैं। साल दो हज़ार एक में आई फिल्म लगान में भी उनके अभिनय को दर्शकों द्वारा काफी पसंद किया गया था। इस फिल्म में आमिर खान लीड रोल में दिखाई दिए, जबकि कुलभूषण ने इसमें सहायक भूमिका निभाई थी। बॉक्स ऑफिस पर रिलीज होने के बाद दर्शकों द्वारा इस फिल्म को काफी पसंद किया गया। वहीं कुलभूषण को उनके शानदार अभिनय के लिए उन्हें बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर के लिए नॉमिनेट भी किया गया। दोस्तों, उन्होंने अपने अभिनय से दर्शकों को काफी रोमांचित किया और एक सहायक अभिनेता के रूप में उन्होंने कई दिग्गज अभिनेताओं के साथ काम किया। फिल्मों के साथ उन्होंने कई टीवी धारावाहिकों में भी काम किया और छोटे पर्दे से भी अपने चाहने वालों को रोमांचित किया।
टीवी सीरीज मिर्जापुर में उन्होंने काफी शानदार अभिनय किया है। इस टीवी सीरीज को दर्शकों ने काफी पसंद किया। इसके अभी तक दो ही सीजन प्रीमियर हुए हैं और सीजन थ्री का दर्शकों को बेसब्री से इंतजार है। कुलभूषण ने इसमें सत्यानंद त्रिपाठी आका बाऊजी की भूमिका निभाई है, जिसे दर्शकों ने काफी पसंद किया। वहीं इसमें कई अन्य कलाकारों ने भी अपनी अहम भूमिका निभाई है, जैसे पंकज त्रिपाठी, अली फजल, दिव्येंदु, रसिका दुग्गल और श्वेता त्रिपाठी शर्मा। आज भी वह पूरी तरीके से अभिनय में एक्टिव हैं। हालांकि अब वह उतने अधिक फिल्मों में अभिनय करते हुए नहीं नजर आते, लेकिन जितने में भी नजर आते हैं दर्शकों को रोमांचित कर जाते हैं। हाल ही में वह फिल्म अर्ध में कैमियो रोल में नजर आए थे। उन्होंने अपने अभिनय करियर में कई फिल्मों में अभिनय किया है। उनकी पत्नी का नाम माहेश्वरी देवी है। खबरों के मुताबिक माहेश्वरी देवी रॉयल family से बिलोंग करती हैं। वो राजस्थान के प्रतापगढ़ के महाराजा राम सिंह की बेटी हैं। आपको बता दें कि कुलभूषण खरबंदा से शादी करने से पहले वह कोटा के महाराज की पत्नी हुआ करती थीं, यानी हम ये कह सकते हैं कि वह कोटा की पूर्व महारानी थी, लेकिन उनसे तलाक लेने के बाद उन्होंने कुलभूषण से शादी कर ली। उनकी एक ही बेटी है जिसका नाम श्रुति खरबंदा है। साल 2018 में उन्होंने अपने बॉयफ्रेंड रोहित नेवल से शादी की। उनकी ग्रैंड शादी ने सभी का ध्यान अपनी ओर आकर्षित किया। दरअसल श्रुति की शादी जोधपुर के उमैद भवन पैलेस में हुई थी, जो काफी ग्रैंड तरीके से हुई थी और जो काफी चर्चा में रही। दोस्तों, कुलभूषण खरबंदा के माता-पिता के बारे में अधिक जानकारी नहीं है। उनके बारे में पब्लिक डोमेन में कोई जानकारी नहीं है और ना ही उन्होंने कभी उनके बारे में जिक्र किया। खैर, इसमें कोई शक नहीं है कि वह एक दिग्गज अभिनेता हैं। उन्होंने अपने दम पर अपनी पहचान बनाई और मशहूर अभिनेताओं की लिस्ट में खुद को शामिल किया। आज वह भले ही छिहत्तर साल के हो चुके हैं, लेकिन अपने अभिनय में उन्होंने कोई कमी नहीं दिखाई है। हम उनकी अच्छी सेहत की कामना करते हैं और उम्मीद करते हैं कि आपको उनकी ये जीवनी पसंद आई होगी। अगर आप उन्हें पसंद करते हैं तो वीडियो को लाइक करें और ऐसे ही अनसुनी जीवनी के बारे में जानने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।